There might be a chance that the new proposed scheme will be implemented from November 2024। बच्चों, ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि जो न्यू प्रपोज स्कीम है वो नवंबर 2024 से इंप्लीमेंट हो। सर क्या, सर आप ये क्या कह रहे हैं, क्या ये बात सच है? तो बच्चों, इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ ऐसे बहुत सारे फैक्ट्स शेयर करूंगा जिससे ये कंफर्म हो जाएगा कि जो न्यू प्रपोज स्कीम है वो मई 2024 से इंप्लीमेंट होगी या नवंबर 2024 से इंप्लीमेंट होगी। हालांकि सीए अनुपम शर्मा सर ने, जो कि आईसीएआई के कॉन्करेंट बैंक ऑडिटर हैं, उन्होंने 18 अप्रैल को अपने ट्वीट के थ्रू ये शेयर किया था कि जो न्यू कोर्स स्कीम है उसका matter ministry of corporate affairs के पास पेंडिंग पड़ा हुआ है और भगवान ही जानता है कि एमसीए कब न्यू कोर्स स्कीम को ग्रीन सिग्नल देगा। हालांकि आईसीएआई अपने सारे ही एफर्ट्स लगा चुका है, लेकिन एमसीए की तरफ से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है। तो ये हो सकता है कि जो न्यू प्रपोज स्कीम है वो मई 2024 की जगह नवंबर 2024 से इंप्लीमेंट हो। तो बच्चों, हालांकि ये एक पुराना ट्वीट है और ये जो ट्वीट है ये सीए अनुपम शर्मा सर ने 18 अप्रैल को रिलीज किया था और इसके बाद भी सीए अनुपम शर्मा सर ने बहुत सारे ट्वीट्स रिलीज किए और हमें टाइम टू टाइम पर अपडेट किया, क्योंकि हजारों स्टूडेंट्स उनसे डेली ट्वीट करके ये पूछते हैं कि सर न्यू प्रपोज स्कीम कब इंप्लीमेंट होगी। मैं आपको बताऊं कि जो डायरेक्ट एंट्री स्टूडेंट्स हैं जो कि मई 2024 के एग्जामिनेशंस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, वो इस बात से बहुत परेशान हैं कि न्यू प्रपोज स्कीम कब इंप्लीमेंट होगी, क्योंकि इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि ऐसा सुनने में आया था कि जो न्यू प्रपोज स्कीम है उसके अंदर जो आर्टिकलशिप ट्रेनिंग है अब वो 2 इयर्स की रहने वाली है और इसी वजह से बहुत से डायरेक्ट एंट्री के स्टूडेंट्स ने अपने 6 मंथ्स खराब कर दिए हैं, वेस्ट कर दिए हैं, क्योंकि उन्हें लगता था कि ये जो न्यू प्रपोज स्कीम है जनवरी 2023 से इंप्लीमेंट हो जाएगी और हमें जो एग्जाम से पहले एक साल ट्रेनिंग करनी पड़ती है उससे हमें छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन जनवरी 2023 में न्यू स्कीम इंप्लीमेंट नहीं हुई और इस वजह से डायरेक्ट एंट्री के स्टूडेंट्स ने 31 जनवरी तक अपनी आर्टिकलशिप ट्रेनिंग को स्टार्ट नहीं किया, नवंबर 2023 के एग्जामिनेशंस में नहीं बैठ पाए। तो बच्चों, ये जो न्यूज थी कि आर्टिकलशिप ट्रेनिंग 2 इयर्स की होगी, ये हमें सिर्फ न्यूज चैनल से या यूट्यूब चैनल से ही देखने को और सुनने को मिली थी, बट हम ऐसी न्यूज पर रिलाई नहीं कर सकते हैं। और जब तक आईसीएआई एक पुख्ता अनाउंसमेंट के थ्रू इस चीज को हमारे साथ शेयर नहीं कर देता है तब तक हमें किसी भी न्यूज चैनल या किसी भी यूट्यूब चैनल पर विश्वास नहीं करना है। और इसी तरह से वो स्टूडेंट्स जो कि नवंबर 2023 के एग्जामिनेशंस में सिंगल ग्रुप में अपीयर हो रहे हैं वो भी इस बात से परेशान हैं कि सर न्यू प्रपोज स्कीम कब इंप्लीमेंट होगी, क्योंकि अगर हम नवंबर 2023 में अपने सिंगल ग्रुप को क्लियर कर लेते हैं और अगर आईसीएआई मई 2024 में न्यू स्कीम को इंप्लीमेंट कर देता है तो उस केस में जो हमारा बचा हुआ ग्रुप है जिसके हमने एग्जामिनेशंस नहीं दिए हैं वो हमें एग्जिस्टिंग स्कीम के थ्रू देने हैं या न्यू स्कीम के थ्रू देने हैं। तो न्यू स्कीम से रिलेटेड ये इतनी सारी कंफ्यूजन्स अभी स्टूडेंट्स के दिमाग में चल रही है। तो बच्चों, मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस वीडियो के थ्रू मैं आपको आपके मैक्सिमम डाउट्स क्लियर कर दूंगा और साथ में मैं आपको ये भी गाइड करूंगा कि न्यू प्रपोज स्कीम के इंप्लीमेंटेशन की टेंटेटिव डेट क्या हो सकती है। तो आइए ये सारे ही फैक्ट्स को शेयर करने के लिए मैं आपको सीधा सीए अनुपम शर्मा सर के ट्विटर हैंडल पर ले चलता हूं। बच्चों, वीडियो आगे गो थ्रू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। बच्चों, ये सीए अनुपम शर्मा सर का ट्विटर हैंडल है और सीए अनुपम शर्मा सर आईसीएआई के कॉन्करेंट बैंक ऑडिटर हैं और सर ने 26 मई और 28 मई को बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्वीट्स शेयर किए हैं। तो आइए उन्हें गो थ्रू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको जो 26 मई के ट्वीट हैं वो शो करता हूं। तो सीए अनुपम शर्मा सर ने 26 मई को सुबह दस बज के नौ मिनट पर ये ट्वीट शेयर किया। Due to some technical reasons the council meeting for the new course matter was adjourned to June 15 2023। समय से पहले कुछ नहीं होता, but there are no lapses in ICAI efforts. तो सर ने यहाँ पर यही गाइड किया है कि कुछ टेक्निकल रीजंस की वजह से जो काउंसिल की मीटिंग है जिसमें कि न्यू कोर्स मैटर के बारे में डिस्कशन होना था कि ये कब से इंप्लीमेंट होगी, वो मीटिंग अब एडजर्न्ड हो गई है और अब वो पोस्टपोन कर दी गई है 15 जून 2023 के लिए। और आगे सर ने यही कहा है कि समय से पहले कुछ नहीं होता और आईसीएआई की इसमें कोई गलती नहीं है क्योंकि वो अपने पूरे एफर्ट्स लगा रहा है। तो बच्चों, ये 26 मई का ट्वीट है। इसके बाद सर ने 28 मई को भी ट्वीट शेयर किए हैं, तो आइए मैं आपको वो शो करता हूं। तो आप देख सकते हैं कि 28 मई को एक स्टूडेंट तुषारिका शर्मा ने ये क्वेरी की, सर बट चांसेस तो है ना न्यू कोर्स आने के। तो सर ने यहाँ पर यही गाइड किया है, उम्मीद पर दुनिया कायम है, इंतजार का फल मीठा होता है। तो सर ने स्टूडेंट को यही रिप्लाई किया है कि आप प्लीज वेट कीजिए और अगर आप पेशेंस रखेंगे तो ये आपके लिए अच्छा ही रहेगा, तो इसमें आपका फायदा ही होगा। आइए बच्चों, अब मैं आपको गाइड करता हूं कि वो कौन सी टेंटेटिव डेट है जिसमें आईसीएआई न्यू प्रपोज स्कीम को लॉन्च कर सकता है। तो बच्चों, 26 मई को ही यहां पर सीए मयूर रविंद्रा जाड़िया जी ने ये क्वेरी की कि सर आपने 6 मई 2023 को ट्विटर के थ्रू ये शेयर किया था कि अब सब कुछ क्लियर हो चुका है और जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो 10 से 15 दिनों में आ जाएगी, लेकिन अब आप कुछ डिफरेंट ही चीज शेयर कर रहे हो, ट्वीट कर रहे हो। तो यहाँ पर सुनील कुमार जी ने ये शेयर किया है, of course it will be implemented but why to discuss it in the meeting. तो यहाँ पर अलग-अलग स्टूडेंट्स और मेंबर्स ने अपने-अपने जो व्यूज हैं वो शेयर किए हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे कि कुलदीप चौहान जी ने ये एक अनुमान लगाया है, sir for sure ICAI will definitely announce the new scheme from CA Day, that is 1 July 2023. तो बच्चों, जैसा कि सीए अनुपम शर्मा सर ने कहा है कि जो मीटिंग है वो अब 15 जून के लिए शिफ्ट कर दी गई है और यहाँ पर ये न्यूज शेयर की गई है कि जो न्यू प्रपोज स्कीम है उसकी जो अनाउंसमेंट है वो सीए डे पर यानी कि 1 जुलाई 2023।
को आईसीएआई अनाउंस कर सकता है। तो बच्चों ये एक बहुत बड़ा रीजन है क्योंकि पिछली बार भी जो न्यू प्रपोज स्कीम है वो सीए डे पर ही अनाउंस की गई थी और अब भी ये पॉसिबिलिटी है कि 1 जुलाई 2023 को हमें न्यू प्रपोज स्कीम से रिलेटेड कोई अनाउंसमेंट देखने को मिले। तो बच्चों जो भी सीए इंटरमीडिएट के डायरेक्ट एंट्री स्टूडेंट्स हैं जो कि मई 2024 के एग्जामिनेशंस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, मैं उनसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज वो जल्द से जल्द आईसीएआई के अंदर अपना रजिस्ट्रेशन करवा लें और पॉसिबल हो तो आप 1 जून 2023 तक आईसीएआई के अंदर अपना रजिस्ट्रेशन करवा लें और एग्जिस्टिंग स्कीम के हिसाब से ही जो क्राइटेरिया है उसके अकॉर्डिंग आपको 31 जुलाई 2023 से पहले अपनी वन मंथ की आईसीआईटीएसएस की ट्रेनिंग को कंप्लीट करना है और 31 जुलाई से पहले ही आपको अपनी आर्टिकलशिप ट्रेनिंग स्टार्ट करनी है, जिससे कि आप इजीली सीए इंटर मई 2024 के एग्जामिनेशंस में अपीयर हो सकें। क्योंकि बच्चों सीए फाउंडेशन के स्टूडेंट्स भी न्यू स्कीम से रिलेटेड बहुत ज्यादा परेशान थे और अल्टीमेटली आईसीएआई ने उनतीस मई को ही अनाउंसमेंट के थ्रू ये क्लियर कर दिया कि जो सीए फाउंडेशन के दिसंबर 2023 के एग्जामिनेशंस हैं वो एग्जिस्टिंग स्कीम के थ्रू ही कंडक्ट किए जाएंगे और मोस्ट प्रोबेबली अगर आईसीएआई मई 2024 में न्यू प्रपोज स्कीम को इंप्लीमेंट नहीं कर पाता है तो वो इसी तरह की एक अनाउंसमेंट सभी स्टूडेंट्स के लिए रिलीज कर देगा और उसमें ये कंफर्म भी कर देगा कि जो आपकी न्यू प्रपोज स्कीम है वो नवंबर 2024 से इंप्लीमेंट होगी। बच्चों इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जय श्री श्याम।